हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग मुझे उमीद है आप सब लोग अच्छे होंगे तो चलिए आज के वीडियो की शुरुवात करते हैं तो हम Mastering NextJS for Professionals with AI पे एक detailed book लाए हैं जिसमें total 10 modules होंगे और each module में हम NextJS को master करेंगे और उसके NextJS के बारे में संदोगे तो टोटल इस book में 10 modules होने वाले हैं जिसमें से हम सारे modules का आज एक table देखेंगे कि आज overview देखेंगे कि हर module में क्या समझने वाले हैं और इच module की जो information वो प्रोवाइड करता है वो हम देखने वाले हैं आज के वीडियो में बाकी का जो main जो वीडियो में आगे में जो points हो हम आगे के वीडियो में देखेंगे आज हम एक basically से एक index टाइप index देखेंगे कि हम जो book है उसमें क्या-क्या है तो start करें हमारे module 1 से तो हमारा module 1 है introduction to next year जिसमें हम इस module में देखेंगे पूरे जो हमारा course है जो हमारे module 1 से लेके module 10 तो इसमें हम समझेंगे पूरे course overview हम पूरे course का overview देखेंगे फिर हम आगे समझेंगे की what is next year, next year होता क्या है और next year के बारे में समझेंगे फिर हम next year को समझने के बाग उसका जो development environment उसको setup करेंगे तो वह कैसे setup करेंगे वह हम देखेंगे इस module में तो हम overall course overview देखेंगे next year होता क्या है उसके बारे में समझेंगे and उसका development environment setup करेंगे यह हुआ हमारा module 1 फिर हम अपने module 2 की तरफ बढ़े तो उसमें next year के core concepts को समझेंगे जैसे pages and routing तो pages and routing में हम समझेंगे कि pages create कैसे करते हैं फिर routing में हम static vs dynamic routing के बारे में समझेंगे और nested routes के बारे में समझेंगे फिर हम static generation जिसको SSG बोलते हैं and server site rendering जिसको SSR बोलते हैं उसके बारे में समझेंगे और इन दोनों के अंदर और और होता है ISR जिसको बोलते हैं इसका program होता है incremental static regeneration वो भी हम इसी point के अंदर समझेंगे फिर हम API routes के बारे में समझेंगे जिसमें API routes के बारे में समझेंगे कि API routes create कैसे करते हैं फिर API routes को हम use कैसे कर सकते हैं अपने applications में and middleware in API routes को हम समझेंगे फिर हम data fetching के बारे में समझेंगे जिसमें हम data को कैसे fetch कर सकते हैं in pages में वो समझेंगे client-side data fetching को समझेंगे and handling of API errors, इसको भी हम समझने वाले हैं, तो overall हम core concepts module 2 में पढ़ेंगे pages and routing, static generation and server side rendering, फिर API routes and data fetching फिर हम अपने module 3 की तरफ बढ़ें तो module 3 में हम styling in next.js के बारे में समझेंगे, जिसमें हम समझेंगे CSS and SAS जिसमें हम CSS को कैसे use करते हैं JavaScript में वो समझेंगे फिर global styles versus component level styles के बारे में समझेंगे and using SAS with next year, इसको हम समझने वाले हैं, फिर हम समझेंगे CSS and JS, JavaScript solutions, तो उसमें हम styled components के बारे में समझेंगे emotions and tailwind CSS की integration के बारे में भी समझने वाले हैं तो यह हम अपने module 3 में पढ़ेंगे module 3 में समझेंगे styling in next year फिर अगर हम अपने module 4 की तरफ बढ़ें तो वो है advanced features जिसमें जिसमें हम image optimization के बारे में समझेंगे, उसमें next या image component कैसे use करते हैं वो सब समझेंगे, फिर image optimization strategies के बारे में समझेंगे और उसके बाद responsive images को handle कैसे करेंगे हम भो भी समझेंगे फिर है custom document and app, तो custom document and app में हम document.js को customize कैसे करेंगे फिर उसके बाद customizing app.js को कैसे करेंगे फिर global metadata and styles के बारे में जो add कैसे करें, हो समझेंगे फिर middleware and edge functions जिसमें हम introduction to middleware देखेंगे, next.js में middleware के introduction देखेंगे और उसके बाद edge functions है, उनकी writing को कैसे लिखते हैं और उनकी deploying को देखेंगे फिर है internationalization i18m जिसमें हम setting up setting up internationalization देखेंगे की internationalization को हम setup कैसे करें फिर multiple languages को manage कैसे करें और roots को localize कैसे करें यह सब हम देखेंगे internationalization में फिर यही हम इतना सब हम समझेंगे module 4 जो है advanced features फिर module 4 के बाद है module 5 module 5 में हम देखेंगे performance optimization module 5 performance optimization उसके अंदर हम देखेंगे code splitting and lazy loading जिसमें automatic code splitting के बारे में पढ़ेंगे और dynamic imports and lazy loading lazy loading components के बारे में हम समझेंगे optimizing performance जिसमें हम analyze करेंगे और optimize करेंगे अपने build size को फिर हम third party script को कैसे लोड करें वह भी देखेंगे फिर performance profiling के बारे में भी हम समझेंगे अपने optimizing performance तो module 5 performance optimization में total overview हम देखें तो code splitting lazy loading and optimizing performance हम देखने वाले हैं तो module 5 के बाद हम आगे बढ़ें तो हम अपने module 6 की तरफ बढ़ें तो module 6 होगा हमारा testing in next year जिसमें हम testing कैसे होती है उसके बारे में समझेंगे उसके अंदर हम unit testing and integration and e2e testing देखेंगे तो unit testing हम समझेंगे कि Jest को कैसे setup किया जा सकता है next year यह देखेंगे और कैसे हम writing and running unit test को देखेंगे फिर integration and e2e testing में हम integration testing को देखेंगे react testing libraries के साथ फिर end to end testing with cypress यह भी हम देखने वाले इसमें तो overall module 6 में हम देखेंगे unit testing and integration and end to end testing फिर इसके साथ अगर हम आगे बढ़े अपने modules इसके बाद हम अपने module 7 की तरफ बढ़े तो module 7 आप्लिकेशन में वर्सल deployment के बारे में समझेंगे और other deployment platforms के बारे में समझेंगे जैसे होगे अपना Netlify, AWS, Heroku and और भी etc ठीक है एक्जाम पाले देखेंगे environment variables and configuration जिसमें हम environment variables को manage कैसे करें यह समझेंगे और different environments को next years में configure कैसे करें हम यह समझेंगे फिर है अपना monitoring and analytics जिसमें हम next years में integrating with monitoring tools कैसे कर सकते हैं फिर analytics के से add कर सकते हैं यह सब हम इसमें समझेंगे तो यह था हमारा module 7 deployment and production के बारे में फिर अपने module 7 के बार आगे बढ़े अपने module 8 की तरफ तो अपना module 8 है next years ecosystem and integration जिसमें हम type script with next years देखेंगे graph ql integration and cms integration को देखेंगे तो type script with next years type script with next years में हम देखेंगे कि type script को next years project में कैसे setup कर सकते हैं यह देखेंगे फिर type checking and types in next years को भी हम समझेंगे इसमें फिर है graph ql integration जिसमें हम graph ql को next years में कैसे setup करेंगे वो देखेंगे और Apollo client को using of Apollo client समझेंगे फिर cms integration जिसमें हम headless cms integrating के बारे में समझेंगे फिर fetching or displaying content from a cms हम cms में से fetching and displaying content के बारे में समझेंगे कि वो कैसे करते हैं फिर हम आगे बढ़े module 8 के बाद module 9 की तरफ बढ़ें तो वो है real world projects and case studies इसमें हम कुछ real world projects को देखेंगे और build करेंगे जैसे building a blog with next.js हम एक blog को build करेंगे फिर एक simple सा e-commerce store build करेंगे next.js को use करके and portfolio website भी हम create करेंगे तो building a blog with next.js पे हम एक markdown based blog को setup करेंगे फिर उसमें हम dynamic routes add करेंगे for blog post blog post के लिए हम dynamic routes को भी add करना देखेंगे उसके बाद है e-commerce stores with next.js जिसमें हम एक basic e-commerce store को setup करेंगे और उसमें payment gateway को कैसे integrate करते हैं वो भी हम देखेंगे तेरे अपना portfolio website portfolio website में हम personal portfolio website को build करेंगे और उसको deploy and managing जो site है उसकी deploying and managing को हम देखेंगे कैसे करते हैं यह हमारा module 9 है real world projects and case studies module 9 के बाद हम अपने last module के उतर पड़ें तो at the end module 10 में हम देखेंगे course wrap up and next steps की जो हमारा course का उसका wrap up देखेंगे और हमारा जो आगे के steps है उसके बारे में समदेंगे तो उसमें है तो उसके अंदर हम total review and summary देखेंगे जो भी हमने पहले के modules में जितना पड़ा है पूरी book में हमने जितना पड़ा है उसका एक summary देखेंगे जो हमारे key concepts हमने जो सीखेंगे उसको summarize करेंगे और best practices देखेंगे common pitfalls के लिए ठीक है फिर है next steps and advanced learning advanced learning and next step तो उसमें हम resources for further learning हम आपको resources for further learning पताएंगे फिर community and contributions to open source projects ये भी हम समझेंगे question and answer Q&A and feedback session जिसमें हम common questions को address करेंगे जो भी common questions होंगे और फिर collecting feedbacks for course improvement ये हम देखने वाले हैं तो ये हमारी total book होने वाली है जिसमें total 10th modules होंगे तो ये book का नाम है mastering next years for professional with AI तो अभी हमने से इसका index देखा था कि हम कौन-कौन से topics and कौन-कौन से points को हम देखेंगे in future तो in future इन पे हम detailed videos बनाएंगे जिसमें आपको each concept को explain करेंगे each module को हम आपको explain करेंगे कि module 1 में क्या है module 2 में क्या है and so on तो तब तक के लिए that's it तो अगर आपको इसमें कोई modifications चाहिए तो आप हमें comment sections में बता सकते हैं और हम जहां हो सके वहां AI और chat GPT का भी help लेंगे तो तब तक के लिए that's it करेंगे